Welcome to education hub. आज हम क्लास टेंथ के समानांतर श्रेणी से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाले हैं जो कि एग्ज़ाम 2022 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और आज गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई सभी बच्चों को। तो क्वेश्चन पहला है, A.P चार, दस, सोलह, बाईस और अट्ठाईस का सार्व अंतर क्या होगा? तो सार्व अंतर निकालने के लिए यानी कॉमन डिफरेंस जिसे डी कहते हैं, यानी दूसरा पद माइनस पहला पद, तो दूसरा पद दस माइनस चार यानी कि छः आंसर हो जाएगा, यानी आंसर क्या हो जाएगा छः, यानी आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है, जब A.P के प्रथम पद दो तथा सार्व अंतर तीन हो तब A.P के तीन पद होंगे। तो A.P के प्रथम पद दो दिया है और सार्व अंतर थ्री दिया है, यानी तीन जोड़ते जाएँगे तो वह एक A.P बन जाएगा, तो दो पाँच और आठ हो जाएगा, यानी दो तीन पाँच और तीन आठ हो जाएगा, दो पाँच आठ, यानी आंसर हो जाएगा बी। क्या हो जाएगा आंसर बी। क्वेश्चन नंबर है तीन, यदि किसी A.P का सामान्य पद थ्री एन प्लस फाइव है तो इसका सार्व अंतर होगा, यानी डी निकालना है। तो इसका आप सार्व अंतर निकालेंगे तो थ्री आएगा, आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि टी होता है फार्मूला टी एन बराबर टी एन माइनस वन पर फार्मूला भी होता है उसका, उस पर आप निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है चार, यदि किसी A.P का छठा और बारहवां पद क्रम से तेरह और पच्चीस है तो इसका बीसवां पद क्या होगा? तो यानी कि छठा पद दिया ए प्लस फाइव डी बराबर थर्टीन और ए प्लस बारहवां दिया है तो ए प्लस ग्यारह डी यानी पच्चीस। दोनों समीकरण को आप सॉल्व करेंगे तो उससे ए और डी निकल जाएगा और उसके बाद ए बीस निकालना है यानी ए प्लस उन्नीस उन्नीस डी, उस पर फार्मूला पे आप पुट करिएगा तो वो निकल जाएगा, यानी आंसर हो जाएगा इकतालीस, यानी आंसर क्या हो जाएगा फोर्टीन वन, फोर्टी वन, यानी answer A number. Question number है पाँच, अनुक्रम पाँच सात नौ ग्यारह का कौन सा पद सत्ताईस है? तो इसमें आप पूछ रहा है कौन सा पद सत्ताईस है, यानी ए एन दिया है सत्ताईस और ए फाइव दिया है और सेवन दिया है। आप फार्मूला ए एन का लगाकर A plus N minus one D पर आप वैल्यू सबका पुट करके आप निकाल सकते हैं। तो आप निकालिएगा तो वो आएगा बारहवां पद, यानी एन का वैल्यू बारह आएगा, यानी आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, एक पाँच नौ तेरह सत्रह इक्कीस पच्चीस समानांतर श्रेणी में है तो पदांतर का मान क्या होगा? तो उसमें कितने पद जो हो होंगे, समानांतर पदांतर पूछ रहा है। तो इसका आप वैल्यू जब आप निकालिएगा तो इसका आ जाएगा चार, यानी आंसर क्या हो जाएगा डी, क्या हो जाएगा डी।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन समानांतर श्रेणी में है? तो समानांतर श्रेणी के लिए सबका कॉमन डिफरेंस सेम होना चाहिए, यानी डी सेम होना चाहिए। तो आप सबका निकाल के देख सकते हैं जी हाँ इसका किसका है। तो आप दो चार आठ को निकालिएगा तो कॉमन डिफरेंस अलग अलग आएगा और बी नंबर में माइनस दस माइनस छः माइनस दो, तो अगला पद में तो माइनस छः में से दस गया फोर आएगा, फिर माइनस टू में से सिक्स ज़्यादा फोर है, ये सब हो जाएगा फोर, यानी आंसर क्या हो जाएगा बी, यानी इसका जिसका कॉमन डिफरेंस फोर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तीन संख्याएँ A.P में हैं तथा इनका योग चौबीस है, इनके वर्गों का योग बीस है, तो वे संख्याएँ हैं। तो A.P में है तीन संख्या है, यानी तो तीन संख्या alpha alpha plus alpha minus beta वाला फार्मूला आप इसका यूज करके आप इसको निकाल सकते हैं, जिसका योग दिया है उससे अल्फा बीटा का वैल्यू निकल जाएगा, अल्फा का भी मान निकल जाएगा। तो आप उस पर यूज कीजिएगा तो उसका आंसर आ जाएगा छः आठ दस, यानी आंसर आ जाएगा बी। क्या हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योगफल होगा। तो आप जीरो और पचास के बीच का योगफल यानी एस एन का फार्मूला यूज करके आप निकाल सकते हैं, जिसका आंसर आ जाएगा छः सौ पच्चीस, यानी आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, किसी A.P का चार संख्याएँ का योग चालीस और उनके पहली और चौथी संख्याओं का गुणनफल इक्यानवे है, वे संख्याएँ हैं। तो चार संख्याओं का योग दिया है तो उस पर अल्फा वाला जो कि फार्मूला लगेगा, अल्फा इंटू बीटा भी इसमें शामिल होगा, आप उस फार्मूला से निकाल सकते हैं। तो उसका आप निकालिएगा तो आंसर आ जाएगा सात नौ ग्यारह तेरह, यानी आंसर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा आंसर ए। अगला क्वेश्चन है, समानांतर श्रेणी यानी A.P दस सात चार का तीसवा पद क्या होगा? तो ये दस दिया है, डी निकालेगा तो माइनस थ्री आ जाएगा और तीसवा पूछ पता ए प्लस उनतीस डी आप फार्मूला उस पर जब पुट कीजिएगा तो उसका आंसर आप निकालिएगा तो आ जाएगा माइनस सतहत्तर, यानी आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, समानांतर श्रेणी minus three minus one by two और टू डॉट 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 का ग्यारहवां पद क्या होगा? यानी ए प्लस टेन डी, यानी ए इलेवन पे फार्मूला पे आप ए दिया है और डी दिया है, उससे आप निकाल सकते हैं। तो आप इसका सॉल्व कीजिएगा तो आंसर आएगा बाईस, यानी आंसर आ जाएगा क्या ए। अगला क्वेश्चन है, समानांतर श्रेणी दो सात बारह का दसवां पद है, तो दो सात बारह का दसवां पद यानी ए प्लस नाइन डी निकालिएगा, ए का वैल्यू दो है और डी का वैल्यू फाइव है, तो दो, दो प्लस पैंतालीस यानी सैंतालीस आ जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, एक A.P का पंद्रह पदों का योग क्या है जिसके प्रथम और अंतिम पद क्रमशः पाँच और पचहत्तर हैं। तो पंद्रह पदों का योग यानी एस पंद्रह पूछ रहा है, प्रथम और अंतिम पद दिया है, यानी प्रथम पद यानी ए दिया है पाँच और ए एन दिया है सतहत्तर। तो आप फार्मूला रखकर निकाल सकते हैं उस पर पंद्रह पदों का, यानी एन का वैल्यू दिया था उससे आप निकालिएगा तो उसका आंसर आ जाएगा छः सौ, यानी आंसर आ जाएगा सी।
अगला क्वेश्चन है, प्रथम दो सौ प्राकृत संख्याओं का योग है। तो प्रथम दो सौ प्राकृत संख्याओं का योग यानी एक, दो, तीन, चार यानी गिनती लेकर दो सौ तक, यानी ए एक हो जाएगा, डी एक हो जाएगा और दो सौ का वैल्यू आप यानी एन दो सौ ले सकते हैं, यानी एन भी उसमें दो सौ हो जाएगा। तो आप उसको सॉल्व कीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा बीस हज़ार सौ, यानी आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, एक सौ सात और दो सौ तिरपन के बीच की पाँच से विभाज्य संख्याओं का योग है। तो दोनों के बीच के पाँच से विभाज्य का संख्याओं का आप निकाल सकते हैं, क्योंकि एक सौ सात और दो सौ तिरपन, तो एक सौ सात के बाद एक सौ दस होगा, यानी एक का मान एक सौ दस हो जाएगा, उसके आगे पंद्रह बीस उस तरह बढ़ते जाएगा। आप उसके बाद सॉल्व कीजिएगा तो उसका आंसर आ जाएगा बावन सौ बीस, यानी आंसर आ जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है, यदि A.P का प्रथम पद ए और पदांतर डी हो तो एनवा पद क्या होगा? तो पदांतर दिया है डी और तो एनवा पूछ पूछ रहा है, तो एनवा पद आप निकालिएगा तो उस पर डी और ए सब दिया है, तो एन का फॉर्मूला क्या होता है? तो A plus N minus one two D होता है, यानी आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, यदि A.P का प्रथम पद ए और पदांतर डी हो तो इसका प्रथम एन पदों का योगफल निम्नलिखित में से कौन होगा? तो आप जानते हैं एन बटा two two A plus N minus one into D होता है, यानी आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, A.P पाँच सात नौ ग्यारह के सातवां पद का मान क्या होगा? तो सातवां पद पद यानी ए प्लस सिक्स डी, तो ए का मान फाइव है और डी का मान दो है, तो ए प्लस बारह यानी पाँच प्लस बारह सत्रह, यानी आंसर हो जाएगा सत्रह। आंसर क्या हो जाएगा? अगला क्वेश्चन है, A.P इक्कीस अठारह पंद्रह का कौन पद शून्य है? तो यानी एन का मान आप जीरो रखिएगा, ए का मान इक्कीस और डी का मान माइनस थ्री रखिएगा, तो आप उसका वैल्यू निकालिएगा, एन का मान तो आ जाएगा, सॉल्व कीजिएगा तो आएगा एट, यानी आंसर क्या हो जाएगा बी। आंसर क्या हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है बाईस, A.P तेरह उन्नीस डॉट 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 दो सौ पाँच के पदों का संख्या कितनी है? तो एन दो सौ पाँच दिया है, ए दिया है तेरह और डी दिया है माइनस सेवन, निकालिएगा तो आप आएगा, तो उससे आप एन का वैल्यू आप निकाल सकते हैं जिसमें एन का वैल्यू पूछा जा रहा है। तो आप जब एन का वैल्यू निकालिएगा तो आंसर आ जाएगा थर्टी थ्री, यानी आंसर हो जाएगा डी। आंसर क्या हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है, किसी A.P का दूसरा पद सात और सातवां पद माइनस ग्यारह है तो सारवां अंतर होगा। तो दूसरा पद दो सात चार और सातवां पद माइनस ग्यारह दिया है तो सारवां अंतर आप निकाल सकते हैं फार्मूला लगाकर।
तो आप निकालिएगा तो इसका माइनस आंसर आ जाएगा माइनस थ्री, यानी आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है चौबीस, यदि five four by five A two किसी A P के तीन क्रमागत पद है तो ए का मान क्या होगा? तो आप इसे इजी निकाल सकते हैं क्योंकि सार्व अंतर का फॉर्मूला लगाकर A minus four by five बराबर टू माइनस ए, उससे आप ए का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो आप जब उसको सॉल्व कीजिएगा तो आंसर क्या आएगा? सी, यानी सेवन बाई फाइव। आंसर क्या आ जाएगा? सी, सेवन बाई फाइव। अगला क्वेश्चन है, समानांतर श्रेणी two six ten fourteen dot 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 का कौन सा पद बेरासी है? तो एन बेरासी दिया है, ए टू दिया है और डी फोर दिया है। तो आप उस फार्मूला को लगाकर आंसर निकालिएगा तो आंसर क्या आएगा इसका? आंसर आएगा उसका इक्कीस, यानी आंसर क्या आ जाएगा? सी, इक्कीसवां पद। अगला क्वेश्चन है, समानांतर श्रेणी चौवन इक्यावन अड़तालीस पैंतालीस डॉट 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 का दसवां पद क्या होगा? तो आप उसको निकालिएगा, सॉल्व कीजिएगा दसवां पद यानी ए प्लस नाइन डी लगाकर, और ए दिया है डी दिया है, निकाल नहीं सकते हैं, उस बहुत फार्मूला बता चुके हैं, उस फार्मूला पे आप निकाल सकते हैं। तो आप उसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो उसका आएगा आंसर ट्वेंटी सेवन, यानी आंसर आ जाएगा ए। क्या आ जाएगा आंसर? ए। अगला क्वेश्चन है, यदि P plus one two P plus one four P minus one A P में हो तो पी का मान क्या निकलेगा? ये उसी तरह डी का मान लगाकर आप पी का मान निकाल सकते हैं। अगला पद माइनस पहला पद हो जाएगा उसका पहला पद, तो आप उसको सॉल्व कीजिएगा तो आंसर क्या आ जाएगा? टू, यानी आंसर आ जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी समानांतर श्रेणी का छठा और बारहवां पद तेरह और पच्चीस है तो इसका पहला पद है। तो आप ए इक्वेशन निकल, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन आएगा, उसके बाद ए का मान भी निकल जाएगा, उससे डी का भी वैल्यू निकाल सकते हैं आप। तो इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आंसर क्या आ जाएगा? तो आप उसको सॉल्व कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा फाइव, यानी आंसर आ जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि four x one x two x three और अट्ठाईस समानांतर श्रेणी A.P में हो तो एक्स थ्री का मान क्या होगा? यानी एक्स थ्री बराबर आठ होगा। तो आप इससे निकाल सकते हैं अगला पद माइनस पहला पद, उसका फिर इक्वेशन आ जाएगा, उस इक्वेशन से आप उसको सॉल्व कीजिएगा तो उसका वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी टू, यानी आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन है, समानांतर श्रेणी बहत्तर तिरसठ चौवन डॉट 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 का कौन सा पद शून्य है? तो पूछ रहा है इसमें कौन सा पद शून्य है, यानी एन जीरो दे दिया गया, उसके बाद एन पूछ रहा है, तो आप उसको सॉल्व कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा बी, यानी नौवां पद। आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला क्वेश्चन है इकतीस नंबर, समानांतर श्रेणी इक्कीस बयालीस तिरसठ चौरासी का कौन सा पद दो सौ दस है? तो आप एन ए दो सौ दस रख सकते हैं और ए इक्कीस डी निकाल सकते हैं, उसके बाद एन का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो आप उसको सॉल्व कीजिएगा तो आएगा टेन, यानी आंसर क्या हो जाएगा? बी, दसवां पद।
अगला क्वेश्चन क्या है? समानांतर श्रेणी माइनस चालीस, माइनस पंद्रह, दस, पैंतीस, डॉट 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 का अठारहवां पद है। तो आप उसको अठारहवां पद निकाल सकते हैं फिर तो उसका आंसर आ जाएगा एक सौ पैंसठ आंसर हो जाएगा उसका डी नंबर। क्या हो जाएगा? डी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करते वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें।